Hey guys, welcome back to the channel. तो आज की वीडियो में एक अपडेट आया है हमारे mah aac cet पे, उसके बारे में बात करेंगे। तो हमारा जो रजिस्ट्रेशन है cap round के लिए और फिज़िकल स्क्रूटिनी है अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, उसके बारे में अपडेट है। वो पहले देख लेते हैं, उसके बाद देखेंगे कि इसके आगे की प्रोसेसेस क्या होने वाली है और उसके लिए हमें किस तरीके से प्रिपेयर रहना है, तो वो बात करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप क्रोम ओपन कर लेंगे अपने फ़ोन में, और वेबसाइट पे आपको सी ई टी सेल की वेबसाइट पे आ जाना है। तो यहाँ पे जो अब तक सिर्फ दो pdf आई हुई थी, लेकिन अब तीसरी pdf आ चुकी है। फर्स्ट जो हमारी pdf थी वो शेड्यूल थी और उसके बाद जो है फिज़िकल स्क्रूटिनी सेंटर की लिस्ट थी, वो सेकंड pdf थी। और अब जो थर्ड लिस्ट आई है उसमें वापस एक्सटेंशन दिया हुआ है registration and document verification process के लिए। तो देखते हैं कि किस तारीख तक इसको बढ़ाया गया है। ये ऊपर वही सिमिलर जो पहले pdf में दिया हुआ था क्राइटेरिया वगैरह वो सब लिखा हुआ है, और यहाँ पर सिर्फ शेड्यूल में आपको डिफरेंस मिलेगा, बाकी सारे इंस्ट्रक्शंस भी वही है जो पिछली बार थे। तो यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले online registration and application of uploading required documents by candidate for admission on website. तो जो रजिस्ट्रेशन की डेट थी वो चेंज होकर ट्वेंटी सेवेंथ जून से लेके सेवेंथ जुलाई तक अब बढ़ गई है। सेवेंथ जुलाई के रात ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन मिनट्स तक आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मतलब किसी का अगर बाकी रह गया है तो वो अभी भी कर सकता है। कुछ कभी सर्वर पे इशू था किसी का, कभी किसी का वेबसाइट पे कुछ ग्लिच आ रहा था, सबमिट का ऑप्शन नहीं आ रहा था, या फिर कुछ और इश्यूज़ आपके आ रहे होंगे, तो वो सारी इश्यूज़ के वजह से ही इन्होंने शायद डेट बढ़ाई है। और बहुत लोगों को ये प्रोसेस समझ में भी नहीं आया था, तो शायद उनको भी ये बहुत हेल्पफुल होगा। तो आप सात तारीख से पहले अभी भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, ठीक है। तो जो सेकंड स्टेप है उसमें देखते हैं क्या है, document verification and confirmation of application form of admission. तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कंफर्म कब होगा, जब आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे। और इस साल ई स्क्रूटिनी जैसा कुछ दिख नहीं रहा है, खासकर जो अपने महाराष्ट्र के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। अ, मैंने जैसे कि पिछले वीडियो में बताया कि आउट ऑफ स्टेट कैंडिडेट को भी बुलाया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए फिजिकल स्क्रूटिनी सेंटर पे, ठीक है। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है, process for physical scrutiny centre of documents. Candidate must visit the physical scrutiny center along with the required documents for verification and confirmation of application form. आप वहाँ पर जाओगे तो वहाँ पर आपको कंफर्मेशन करना पड़ेगा अपने डॉक्यूमेंट्स दे के, और वो लोग आपको कंफर्मेशन हो जाने के बाद एक एक्नॉलेजमेंट देंगे, रिसिप्ट देंगे आपको, जो रिसिप्ट आपको आगे admission में काम आएगी।
तो इसकी जो डेट है वो हो चुकी है अब ट्वेंटी एट जून से लेके एट जुलाई तक शाम पाँच बजे। जो पाँच बजे है कॉलेज का टाइमिंग होता है, सुबह दस से पाँच रहता है मोस्टली ये स्क्रूटनी सेंटर का टाइमिंग, इसलिए ये पाँच बजे तक दिया हुआ है। उसके बाद ऑफलाइन वेरिफिकेशन मुझे तो नहीं लगता कि इससे आगे भी एक्सटेंड होगा, तो आप आठ तारीख से पहले सारे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा लीजिए। ई स्क्रूटनी का वेट मत कीजिए क्योंकि होगा नहीं होगा हम कुछ बोल नहीं सकते। तो फ़िलहाल तक तो इतनी ही अपडेट आई है, इससे आगे कुछ आया नहीं है, बट हम एक अंदाजे से कह सकते हैं कि इसके बाद मेरिट लिस्ट लगेगी, क्योंकि हमारे जब सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे तो उसमें हमारा इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट भी वेरीफाई हो जाता है, और वो वेरीफाई होने के बाद आपके जो मार्क्स हैं इंटरमीडिएट के ग्रेड के अनुसार वो आपको फाइनल रिज़ल्ट में मिल जाएंगे। जो फाइनल रिज़ल्ट अभी आया था शायद उन्होंने गलती से अपलोड कर दिया था वो लिंक, बट अभी जो आएगा उसमें आपके इंटरमीडिएट के मार्क्स ऐड होकर आएगा। और जैसे ही आपका फाइनल रिज़ल्ट आएगा तो मेरिट लिस्ट में आपको टॉप से लेके लास्ट तक सारे रैंकर्स मिल जाएंगे। ये होने के बाद हम देखेंगे कि मेरिट लिस्ट में जो टॉपर्स हैं उनके पेपर कैसे देखें, तो इस पर मैं वीडियो आगे बनाऊंगा, तो आप चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो मेरिट लिस्ट की प्रोसेस होगी उसके बाद आपका कैप राउंड वन चालू होगा, जहाँ पर आप कॉलेज की सिलेक्शन करेंगे। जैसे जैसे इस वेबसाइट पर अपडेट आती जाएगी मैं आपको भी अपडेट करता रहूँगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।